नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो india के लिए एक बहुत ही बड़ा झटका सामने आया है because India जिसने आज से कुछ महीने पहले ये प्लान किया था कि वो Russian oil को खरीदने के लिए uae की करेंसी dirham का इस्तेमाल करेंगे, तो uae ने यहाँ पे भारत को इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि हम लोग आपको dirham में पेमेंट करने नहीं देंगे। बदले में india जो है उसको यहाँ पे मजबूरन US Dollars का इस्तेमाल करना पड़ा है Russian oil को खरीदने के लिए। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली खबर सबसे पहले रॉयटर्स के द्वारा पेश करी गई थी, Indian refiners pay dollars for Russian oil after the dirham attempts fail, और उसके बाद इसकी कवरेज इंडियन न्यूज मीडिया के द्वारा भी यहाँ पे करी गई है। सो हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं इस पूरी की पूरी कहानी के बारे में कि ये चीज कब तय हुई थी, what are the reasons जिसके चलते यहाँ पे uae के द्वारा india की इस पर्टिकुलर कदम को यहाँ पे रिफ्यूज किया गया है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल राइट, सो कहानी है जुलाई 19 2022 की, जब रशिया ने यह कहा कि अगर आप लोग हमसे ऑयल चाहते हैं तो आप लोग हमें पेमेंट US dollar या फिर यूके का जो, जो पाउंड है और जो यूरो है इनको छोड़कर किसी भी और करेंसी में कर सकते हैं, हम लोग उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं। ऐसा रशिया ने इसलिए कहा था because आप सभी जानते हैं कि रशिया के ऊपर कई सारे जो सैंक्शंस हैं वो यूएसए के द्वारा, यूके के द्वारा और यूरोपियन यूनियन के द्वारा लगाए गए थे। तो उन्होंने कहा कि अगर आप किसी और करेंसी में भी हमारे सेटलमेंट्स करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। इमीडिएटली क्या हुआ था कि ऐसा इमीडिएटली होने के बाद india ने यह अनाउंस किया कि ठीक है, हम लोग आपके साथ जो सेटलमेंट्स है वो हम लोग uae की करेंसी जो dirham है उसके साथ करने के लिए तैयार हैं। और वहां पर जो इनवॉइसेस भी काटी जा रही थी उसमें यह कहा जा रहा था कि कैलकुलेशन तो dollar में होगी लेकिन जो पेमेंट है उसको हम लोग dirham में करने के लिए तैयार हैं। The invoice showed payments to be made to Gazprom bank जो कि रशिया का बैंक है, वाया the Mashreq bank जो कि दुबई में एक बहुत ही बड़ा बैंक है। सो india ने कहा कि हम लोग मैशरेक बैंक के माध्यम से आपके गैसप्रोम बैंक तक जो dirham पेमेंट है उसको यहाँ पे पहुंचा देंगे। बल्कि इतना ही नहीं, यहाँ पे दो बड़े-बड़े रिफाइनर्स थे जो कि डायरेक्टली इस इनवॉइसेस को काट चुके थे। जो कैलकुलेशन थी वो डॉलर्स में हो चुकी थी और इनवॉइसेस इनफैक्ट क्रिएट भी हो चुकी थी। Bill also pertained info about how the money was to be directed through Mashreq bank to the Gazprom bank. लेकिन अब बड़ा झटका ये सामने आया है कि इनवॉइसेस के सब कुछ होने के बाद जब पेमेंट करने की बारी आई तो uae ने यहां पे dirham में पेमेंट करने से इनकार कर दिया है। यहां पे आप लोग देख पाएंगे uae का ये बहुत ही जाना माना बैंक है मैशरेक बैंक के नाम से। So Dubai's Mashreq bank has declined to handle payments from at least two refiners in Emirati dirhams as requested by the supplier. तो जैसा रशिया ने यहाँ पे मांग की थी, जैसा india ने यहाँ पे रिक्वेस्ट की थी, उन दोनों को ही एक तरीके से बहुत बड़ा झटका लगा है because यहाँ पे मैशरेक बैंक ने कहा है कि हम लोग इस पेमेंट को आगे नहीं बढ़ाएंगे।
वेरी इंटरेस्टिंगली मैशरेक बैंक की एक ब्रांच आपको यूएस में न्यूयॉर्क में देखने को मिलती है और यहां पर यह दिखा, दिखाया गया है that the dirham payments did not go through because Mashreq declined to facilitate the trade. क्या वजह है, क्या कारण है? अगर आप रॉयटर्स की रिपोर्ट को देखेंगे तो वहां पर इसकी कोई भी वजह सामने नहीं दी गई है कि व्हाट आर द रीजंस जिसके चलते शायद मैशरेक बैंक ने इस पर्टिकुलर ट्रेड फैसिलिटेशन को होने से रोका है, भारत को इनकार किया है। एक वजह जो कि हमें यहाँ पे शायद लग सकती है वो ये है कि क्योंकि इनकी एक ब्रांच न्यूयॉर्क में भी है, so there is a possibility कि ये थोड़ा सा यूएस से डर डर गए होंगे, जिसके चलते इनको लग रहा होगा कि शायद हमारे ऊपर भी कहीं सैंक्शंस ना लगा दिए जाएं। एक और पॉसिबिलिटी भी यहाँ पे बन सकती है। आज से दो तीन दिन पहले की बात है, आपने खबर सुनी होगी कि यूएसए के द्वारा एक इंडियन कंपनी के ऊपर प्रतिबंध लगाए गए हैं जो कि ईरान के साथ पेट्रोलियम का व्यापार कर रही थी। और ये काफी बड़ी बात थी बिकॉज अभी तक ऐसा कभी नहीं हुआ था कि कोई इंडियन फर्म के ऊपर यूएस के द्वारा सैंक्शंस को लगाया जाए। So this is one possibility कि शायद uae का ये वाला जो बैंक है वो इस चीज को लेकर डर गया हो कि अगर india की इस फर्म के ऊपर सैंक्शंस लगाए जा सकते हैं ईरान के साथ व्यापार करने के लिए, सो सिमिलरली अगर हम लोग india के लिए यहाँ पे व्यापार करवाते हैं रशिया के साथ, तो कहीं ऐसा ना हो कि यूएसए हमारे भी इस बैंक के ऊपर सैंक्शन लगा दे। दिस इज वन पॉसिबिलिटी कि जिसके चलते शायद ऐसा हुआ हो। एनीवेज, रीजन तो हमें नहीं मालूम है, लेकिन इसका परिणाम क्या हुआ है कि जो हमारी स्टेट बैंक ऑफ india की अबू धाबी में ब्रांच है उसको मजबूरन ये पूरी की पूरी जो पेमेंट है उसको US Dollars के अंदर सेटल करनी पड़ी है। ये हमारे लिए एक बड़ा झटका इसलिए भी बन जाता है बिकॉज india के जो फॉरेक्स रिजर्व्स हैं वो पिछले कुछ महीनों से नीचे आ रहे थे और अगर हमें पेमेंट US Dollars में करनी पड़ती है तो उस केस में हमारे फॉरेक्स के ऊपर भी बड़ा दबाव बन सकता है। एक सवाल यहाँ पे और आता है कि यहाँ पे इंडियन रुपी का इस्तेमाल क्यों नहीं किया गया था। हम काफी लंबे टाइम से बातचीत कर रहे हैं कि रुपी रूबल का जो व्यापार है वो यहाँ पे शुरू होने की बातचीत हो रही है। इसके पीछे की रीजनिंग केवल इतनी ही है कि आरबीआई के द्वारा रुपी ट्रेड को फैसिलिटेट करवाने के लिए मैकेनिज्म को यहाँ पे ला तो दिया गया है, लेकिन उस मैकेनिज्म के ऊपर अभी तक कुछ भी कामकाज शुरू नहीं हुआ है। आरबीआई ने बेसिकली ये कहा कि जो हम लोग मैकेनिज्म ईरान के साथ इस्तेमाल करते हैं ना रुपी रियाल ट्रेड करने के लिए, हम लोग सिमिलर मैकेनिज्म इस्तेमाल करेंगे रशिया के साथ रुपी रूबल ट्रेड करने के लिए, और बल्कि उसके लिए जो यूको बैंक है उसको यहाँ पे निर्धारित भी कर दिया गया है कि रशिया के साथ जो रुपी रूबल ट्रेड है वो यूको बैंक के द्वारा किया जाएगा, रशिया के गैसप्रोम बैंक के साथ ही ऐसा किया जाएगा। लेकिन इसकी केवल अनाउंसमेंट हुई है, इसके थ्रू अभी पेमेंट्स जाने लगी हैं या नहीं इसके बारे में जानकारी हमारे पास नहीं है। सो दिस इज वन रीजन जिसके चलते शायद हमें यह लग रहा है कि इंडियन रुपी का अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ है। और दूसरा कारण यहाँ पे यह भी है कि एक्चुअली रुपी रूबल का मैकेनिज्म तो हमने यहाँ पे एस्टैब्लिश कर लिया है, बट अभी तक जो एक्सचेंज रेट है उसको निर्धारित नहीं किया गया है। द रीजन बीइंग क्योंकि रुपी काफी वॉलेटाइल चल रहा है with respect to US dollar, जिसके चलते एक्सचेंज रेट अभी तक यहाँ पे डिटरमाइन नहीं हो पाया है। और इसके अलावा एक कारण यहाँ पे ये भी था कि बीच में रशिया ने आकर के अड़ंगा डाला कि उन्होंने कहा कि अगर आपको हमसे सामान चाहिए तो आपको पेमेंट जो है वो रूबल में करनी पड़ेंगी। हालांकि उसको लेकर शायद india ने कह दिया था कि हम लोग रुपी रूबल का मैकेनिज्म को सामने लेकर आ रहे हैं, but yes there are some mechanisms which are actually put in place, लेकिन उनको अभी तक प्रॉपरली एग्जीक्यूट और इंप्लीमेंट नहीं किया गया है। बाकी जो भी नई डेवलपमेंट होगी उसको आपके सामने हम लोग पेश करेंगे। आपकी क्या राय है इस डेवलपमेंट के बारे में डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि दोस्तों Testbook आपके लिए लेकर आया है SuperCoaching, जिसके चलते आप लोग अपने घर बैठ के india के बेस्ट upsc इंस्टीट्यूट की मदद से अपनी upsc तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं। इसमें आपको परचेज करनी होगी सिंगल सब्सक्रिप्शन, जिसका कॉस्ट है ओनली 2400 रुपीज पर मंथ, और इसमें आपको इन इंस्टीट्यूट्स के साथ साथ मेरे द्वारा भी जो साइंस एंड टेक का कोर्स है वो अवेलेबल करवाया जाएगा, और आपको ये वाला प्राइस तभी अवेलेबल होगा अगर आप लोग मेरा कूपन कोड anirudh यूज करेंगे। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.